त्योहारों के मौसम में बाजार में कई मिठाइयाँ, खोवा और नमकीन खाद्य पदार्थ बड़ी मात्रा में उपलब्ध होते हैं। हालांकि खाद्य एवं औषधि प्रशासन ने उपभोक्ताओं को त्योहार के दौरान मिठाई खरीदते समय सावधानी बरतने की सलाह दी है। त्योहारों के मौसम में बाजार में तरह-तरह के खाद्य पदार्थ जैसे मिठाई, खोवा, नमकीन आदि में मिलावट पाई जा सकती है या हो सकता है कि इस पदार्थ के उपयोग की तिथि समाप्त हो गई हो। खाद्य तेल, घी, दूध, दही आदि में भी मिलावट हो सकती है। इसलिए विभाग ने उपभोक्ताओं को यह जांचने के निर्देश दिए हैं कि खाने का सामान ताज़ा है या नहीं। भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण मिठाइयों के निर्माण की तारीख को स्पष्ट रूप से और प्रत्येक मिठाई ट्रे पर सबसे अच्छी तारीख से पहले बताने के लिए बाध्य करता है। प्रशासन ने यह भी सूचित किया है कि दूध, खावा, खाद्य तेल, वनस्पति घी, साजू घी, लाइसेंसी पंजीकृत व्यापारियों से ही मंगवाकर उनके बिलों का रखरखाव किया जाए। साथ ही उपभोक्ताओं को खुले में खाना नहीं खरीदना चाहिए। हो सके तो 24 घंटे के अंदर खवे से बनी मिठाई का सेवन कर लेना चाहिए। साथ ही इसे स्टोर करने के लिए योग्य तापमान रखें। यदि आपको मिठाई के स्वाद या गंध में अंतर दिखाई दे तो उसे नष्ट कर दे। खाद्य एवं औषधि प्रशासन के संयुक्त आयुक्त जयंत वानी ने इस तरह की देखभाल की अपील की है। प्रशासन ने हलवाई करने वालों के लिए कुछ अनिवार्य निर्देश भी जारी किए हैं। मिठाई बनाते समय भोजन का प्रयोग कम से कम करना चाहिए। दुकान के परिसर को साफ सुथरा रखना चाहिए। उपभोक्ताओं को 8 से 10 घंटे के भीतर डेयरी मिठाई खाने का निर्देश दिया जाना चाहिए। मक्खियों को बसने से रोकने के लिए भोजन को जाल से ढक दे। अपना और अपने कर्मचारियों का टीकाकरण करवाए। भोजन बनाते समय एक तेल का प्रयोग 2 या 3 बार ही करना चाहिए। उस तेल को फिर बायोडीजल कंपनियों को दिया जाना चाहिए। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसे, BCN news nagpur.